अब हम बात करेंगे हौकी की तो हौकी में आज भारत और न्यूजिलेंट का मुकाबला होना है और इसके लिए डू और डाई वाला मुकाबला है आज भारत के लिए भारत अगर आज मैच में जीत हासिल नहीं करता है तो फिर ओलंग पिक में क्वालिफाई करने की उम्मीदे धूमिल हो जाएंगी और कहीं ने कहीं भारत ये जो दर्शक हैं जो जार्खन के हौकी प्रेमी हैं वो भी निराश हो जाएंगे ज्यादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ हमारे संबादाता नीरज जुड़े हुए हैं जो सिधे स्टेडियम के पास हैं नीरज क्या कुछ तैयारिया है और लगता है कि भारते टीम में क्या कोई बदलाओ भी हुआ है क्या देखिए साड़े साथ बज़े मैच सुरू होना है और अभी तक जो है लाइन अप नहीं आया है अलकि अगर बात की जाए तो रोटीशन सब्स्ट्यूशन होते रहता है जिसमें लगतार सभी प्लेयर आपको ग्राउंड पे खेलते हुए दिखाए देंगे लेकिन उससे पहले अगर बाहर की बात कर ले तो बारी संख्या में जो दर्सक है वो स्टेडियम के बाहर मौजूद है जो की टीम इडिया के मैच के सुरू होने से पहले बाहर दिखाए दे रहे लेकिन कुछ देर के बात वो अंदर टीम इडिया को सपोर्ट करते हुए दिखेंगे आप देखें मेरे पीछे की तस्वीर है जहाँ पर काफी संख्या में जो दर्सक है वो पहुँचे हुए हैं हाथों में तिरंगा जंडा लिये हुए हैं और इस तिरंगा जंडा के साथ जो है स्टेडियम के अंदर प्रवेस करेंगे और कहीना कहीं टीम का सपोर्ट करते तो देखें किस तरह से बड़ी संख्या में जो दर्सक है वो स्टेडियम के बाहर मौजूद है जिसमें आपको हर वर्ग के जो लोग है वो दिख जाएंगे और अगर बात किया जाया च्छोटे से लेकर बढ़े तक सभी लोगें आपको दिखाए देंगे कुछ लोगों से कर लेते हैं उनका क्या कुछ कहना है मैच को लेकर मैडम आपको कहां सही है हम लोग हीनु से आए हुए है और कल भी हमने मैच देखे थे वर्ट आज थोड़ा मायोसी था कल का मैच देखने लेगे आज काफी उम्मीद है खास करके हमारे होकी कैप्टन सभीता पुनिया फिर मीड फिल्डर मीड फिल्डर है निकी प्रधान है फिर डिफेंडर से सली मार्टेटे इन लोग घरकन के प्लेयर से काफी उम्मीद है अज क्या कुछ लग रहा है कल तो कहीने कहीन नीरासा हुई आप लोग कि आज भी हो सकता है तककर का मैच हो न्युजिलेंड से मुकाबल लग घहा हूँ खोरी से मुकाबला मुकारो या मरो मुकारइब और लुए म्मीद नगी हूई है यह आप काफी देर से यहां पर पहुंचे हूई हैं इंतिजार करें कि अंदर जाए और टीन इंडिया का सपूर्ट करें ऑड़ का मिकाबला को लेकर जा हैं अगर बात सो लेकिन अच्छा है और हम लोग सपोर्ट में आए हैं तो अच्छा है और दूसरी बात यह कि राची में हो रहा है हमारा ओलम्पीक कोलिफार तो यह बहुत गर्ब की बात है तो बहुत अच्छी बात है इंडिया है जी देगा ही जीतेगा क्या है च्छी तरह से दर्सकों में उत्सा है क्या लग राज की मैच में क्या होगा वरण न्युज्लेंट जो कह सकते हैं और जब रिकोड़ की बात कर लें तो अच्छा रिकोर्ड नहीं रहा है भारत की लगता है मुकाबला कुछ अलग होगा है कंके मुकाबले से कल का मैच हमने देखा न्यूजिलेंड काफी बेटर प्रदसन की अपने मैच में काफी यहां पिल्कुल काफी तो काफी अच्छी टीम है आज उमिद करते हैं सभी दर्तक सभी मेरे भर के हैं कि इंडिया को सपोर्ट करने आया है कि डेफिनिटी जीते और हम ओलंपिक क्वा करें और हमारे लिए बहुत गर्म की बात होगी अगर आज मैच जीती है तो इंडिया तो परिवार के साथ पूरा जो तीम इंडिया का समर्थन वह देने के लिए पहुंचे हैं जीते जितना चाहिए बिल्कुल जितना चाहिए और जिस तरह से यहां का आरेज्जमेंट और जारकर्ण और आची के लिए बहुत गर्व की बात है बहुत ही अच्छा लग रहा हम सभी को और इस तरह का ओर्गनाईजिशन होना चाहिए हमेशा कुछ कहेंगे पुरे मैच को लेकर आप लोग बहुत से इंटजार कर रहे हैं और काप excited भी दिख रहे हैं चेरफ कर इंड इंडिया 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 बिल्कुल नीरच को हम देख पार रहे हैं दर्शकों में उत्सा काफी हाई है जोश काफी हाई है और उमीद की जानी चाहिए कि आज जीत का तोहपा भी भारती टीम के खिलारी दर्शकों को देंगे कुरे परास करते हुए आपको जो जब मैस शुरू होगा तो बात करते हैं कुछ और दर्सक है जो कि मैस देखने के लिए जा रहे हैं तो रहे लेकिन ठंड का कही न खाई जो है असर भी दर्सकों में दिख रहा है अच्छा राजदानी राची में जो आई ज़ा रहा है बहुत बड कि आद देश यहां पर आई हुई है काफी गरवर्क करने वाला पल है और दर्सकों काफी प्रेम भी मिल रहे हैं क्या कुछ कहें आज मैस में बहुत जाइदा हरसो लास है और में देखा जा रहा है पर इंज्व ही किया जा रहा है हमारे जा कुछ होगा उमीद करते हैं तो आज करो या मरो वाला मैच भारती टीम के लिए हर उमीद की जा रही है कि जीत भारती टीम जरूर हासिल करेगी और ओलम्पिक की दोड़ में खुद को बनाये रखेगी